हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं कि यार यहां पे तो कोई भी नहीं तिख रहा किस से पोचो इतना गहना जंगल है कोई साइन बोड भी नहीं है यहां पे अरे आई साब यह पिपलया गाओ का रास्ता यही है ना अरे सुनो ना भाइसाब अरफ बड़ाची बात मी है हाई बेबी हाई पहुचकर अ बस पहुचने वाला हूँ तो तेल मी तुम अब तक नहीं पहुचे इतने लेट कैसे हो गए अच्छली क्या यह जगा शेहर से काफी दूर है और यहां सादा लोग भी नहीं दिखरे मुझे अल्राइट, तेल में अर्यू मिस्सिंग मी? अफ्कॉर्स पूछे वाली क्या बात है अच्छा तुम एक काम करो जल्दी जल्दी साई फॉमालिटीस खतम करो अपनी सारी कागजी करवाई अब आपनी सारी कागजी करवाई उसके बाद, मेब नेक्स बाइट से इक्सटाइड से आज की आपन जोई आपन जोई इन इंडिया वाच्छे रेट, यहाँ नुश अच्छा पेबी, मुझे लगा रहे कि मैं पहुच गया हूँ वह मकान दिख रहा है मुझे अरे यह गेर क्यों बंद है जीप रायरंजीत के मकान में जा रहे हो हाँ मच्छा मच्छा वह तेरी सिंदगी की सबसे बड़ी गलती होगी मच्छा मच्छा लेकिन आप कौन है मैं तुम्हारी मौत तुम्हारी मौत यह बढ़िया चल चल अरे जा अच्छा अच्छा वरना तु भी मरेगा तु भी मरेगा मच्छा वरना तु भी मरेगा कौन था? हाँ, अरे, बंदना में ठीकू, कोई नहीं था और मैं मैं पहुच गया हूँ, ठीक है, बंगले पे, मैं कॉल करता हू तुम्हे, ओके? ओके, यू टेक केर हाँ, आल स्पीक टीयू सून, बाई बाई, बाई आये, साहब साहब, साफर में कोई तकलीफ तो नहीं हुई, नहीं, लेकिन वो, वो औरद कौन थी? बुडिया औरत जो आपसे बात कर रहे थी न, लाली नाम है उसका, थोड़ी अजीब सी है, आपको उसकी बातोंगा बुरा तो नहीं लगा, नहीं बुरा नहीं लगा मुझे पर, मुझे एक बात समझ में नहीं आई, कि उस औरत ने मुझे यहाँ आने से मना क्यों किया, ज यहाँ यहाँ पर रहने वाले हैं, तो क्यों ना बगीचे के जो रंगब रंगे फूल हैं, फिर से खिल उठाएं, अच्छो, आईए सब अच्छा, एक बात बताईए, यहाँ कितने साथ से काम कर रहे हैं, बस साब यह समझ लीजे कि मैंने बच्मन बेच चलना यहीं से सीखा था, और आप इस घर से तब ही जाओंगा जब मेरी अड़की उटेगी, साब, अब यह घर आपका है, कहीं आप मुझे नौकरी से निक और नइ नई, नई चाचा, ऐसे इक ऐसी बात कर रहे हैं, ऐसी कोई बात में, बिल्कुल बेफिकर रहे हैं, और विसमी इतने बड़े घर के देखर एक आपके सिवा और कौन कर सकता है, यहाँ? वाक्दीं में याँ आप बहुत नेक इंसान है, आये साहब, यह है आपका रून, वाश्रूम उदर है, आप फ्रेश हो जाएगे, तब तब मैं आपके लिए खाने पिने का बंदो अबस्त करता हूँ ठीके, ठीके साहब चला जा, चला जा, चला जा, चला जा, वरना तू भी मरेगा कौन, मैंने कहा ना, चला जाओ, चला जाओ, कौने है, जैसे बाकी लोग मरे हैं, वैसे तू भी मरेगा भाल मत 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 जाओ, चला जाओ ठीक, पलेपाँ बाल मत लुझाँ झाल मत भी म overthrow पालओ घुझाई जूजकीन हुआ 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 साथ! अज़ग यह एक प्रादिवब प्लीज? हलो? भंगंग, can i speak to ACP Pradhiuwan, please? तुराव शान हो यहाई भृट रही है? मैं कौष भृट रही हूँ? मुझे यह क्या गाब है? मैं सिर्मुने मताओगी Can you just make me speak to him right now, please? एक एक पर लोल दिया? Sir? Yes, sir, phone call. Sir, कोई लेडी है, बहुत रोरी है. कह रही है, सिर्म आपसे मात करेंगी. Hello? Hello? एसी में प्रद्यूमन? अमें एसी में प्रद्यूमन बोल लाँ. Sir? कही है? Sir, में बनना बोल रही है, America, sir. Yes, tell me. Sir, में बहुत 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 हुत. क्या होँ आपके साथ? Sir, मेरे फ्योंसे, राज, इंडिया गए ते पच्टेने मकारें थे. Sir, बद्वों क्योंके कान्ने से उनके उनके बहुत हो गए. जा? अच्छा तो बताईए मैं क्या कर सकता हूं आपके लिए? सर्थ ने कि बुझे लगता है कि उनकी बात बदब क्युक्क काटने से नही हुई इट पाक इट पाक इट इनका मौडर रॉआ है और इस बिन किल पाईसे क्यों लगता है आपको कि उनका खून हुआ है? सर्थ वो जब प्रॉपेटी खरीदे के बाद काजी कारवाई के लिए चारे थे तो तब? तब क्या हुआ? सर्थ मैंने साफ साफ सुना था राज को कोई औरत धंकार ही थी कौन? कौन थी औरत? नो सर्थ, I have no clue ज़र एक बात बताईए यह सकती यहां एक किसी के साथ कोई दुश्ष्मनी थी, कोई जगड़अगड़ हुआ था? नही थिर, राज की किसी के साथ कोई ऐनेविध, कोई दुश्मनी नही थी इन्एपय, राज की यही जानता ही और मैं तो और ऑपय्स कॉन कर सकता है एए? कुछ जान बेसकता है राग्टी, किया तो किसी बश्चक है? नहीं सर कोई श्चक नहीं सर राज्टोई नेक काम करने जा रहे थे कैसा काम? He wanted to start an orphanage सिर्फ एक अनातो श्रूम खोलना चाते थे वो वाकई नेक काम है लेकिन किसे खरीदने वाले थे मकान वो? सर, मकान थो अर्रेडी खरीज चुके थे गवर्मेंट से निलामी के बाद वो सर, इलिया कागजी कारवाई के लिए कहे थे दिखिए एक काम कीजिए सारे के सारे डिटेल्स मुझे भेज दीजिए मैं आपकी पूरी की पूरी मदद करूद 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 उसे सजा दिलवाएंगे वंदना उसका मंगेतर राज अमेरिका से इंडिया आता है मकान खरीदने अनाता अच्रन चराने पर राज की मौत होती है मदुमक्खी के काटने से इंट्रेस्टिंग सर, यह वही बंगला है जो राज ने सरकार से निलामी में खरीदा था अच्छी खासी प्रपरेटी लग रही है आप देखबाल करते हो जगे की? जी हाँ, कहिए तेहेंगे आप, हम सिफ सुनेंगे क्या मतलब? C.I.D. C.I.D.? क्या बात होगी सर? राज राकेश नाम के एक आदमी का खून हुआ यहांद बहुत बुल हुआ असार उनके साथ उन्होंने इस सरकार से यह मकान खरीदा था उन्ही की बात कर रहा है उनका खून नहीं हुआ मदू मुख्यों के काड़ने से उनकी मौत हुई है मन खुद अपनी आखों से देखा था देखा होगा आपने लेकिन यहां इस बंगलों में आने से पहले किसी वरत ने उन्हें दम की दी थी कुछ जानते हैं उस वरत के बारे में अच्छा वो लाली साहब वह बुड्या तो बे तुकी बे शर की बाते करती रहती है आप उसकी बातों को घंवीरता से मत लीजी क्या घंवीरता से लेने और क्या नए वो हम तयक कर लेंगे आप यह बताईए कि वो लाली है कहीं बेनि sah कहीं भी नी मतलब उस बिचारी का ना तो अपना कोई घर है और ना ही कोई अपना परिवार, बस दिन भर इधर उधर घुमती रहती है नहीं कहीं तो बैठती होगी, खाना वना खाती होगी, कोई एक जगे होगी ना जहां पर रहती होगी ज़्यादा था हाँ, पास में एक तालाब है, अकसर वहीं बैठी रहती है अच्छा, दे, क्या तुम इस लाली से मिल लो, तब तक इस मकान के अच्छा कर लगा लेता हूना ठीक है, अब ज़रा वो जगे दिखाओ जहाँ पे खोन हुआ था आईए साथ, राज साथ यहां गिरे पड़े थे पहले मदुमक्यों ने राज साथ को मारा, फिर वह खुद मर गए यह, मदुमक्य के हमले यहां पर एकसर होते रहते हैं क्या? नहीं साथ, इससे पहले तुमेने एक मदुमक्य ने देखी यहां पता नि, राज साथ के पिछे इतनी सारी मदुमक्यां अचानक कहां से आगे? राय रंजीत की हवेली से आ रहे हो ना तुम लोग राय रंजीत के मकान से लौट रहे हो आप कौन है? क्यों गए थे वहां? अपनी मौत को तावत देने गए थे? सर, लगता है यह लाली है अपने ही घर से दख के बार के निकाल दिया जोड़िये मुझे भावी को घर से बार के लिए उनका क्या लिहास करना? उन्हें ने खुद ही तो अंगूसा लगा कर ये घर मेरे नाम किया है तुने उन्हें शरा पिला कर धोके से अंगूथा लगवाया था अब क्यो किया? कैसे किया? इस गहराई में जाने से क्या फाइदा? तमझने वाली बात तो ये है कि ये मकान अब मेरा है और तू करश पर आगई है कलो निकलो ये से यहां से आगई तेरे हिस्से में ना सिर्फ घर नहीं आया है एक माकान आया है एक ऐसा माकान जिसके हर कौने मेरे बदुआए गुंझेगी मैं तुझे श्राब तेती हूँ सिर्थ तो ही नहीं इस गर का जो भी मालिक बनेगा वो जिन्ना नहीं बचेगा मौत का खेल होगा यहाँ मौत का खेल अब तरह कितने लोग मरें? वो साब लोग मर गए जिन्नोंने वो मकान खरीदना चाहा तुम लोग वो गरमत खरीदना तुम बले लोग लग रहे हो वरना तुम्हारी बीबी भी द्वा हो जाएगी माजी ये ये कुछ पैसे हैं काम आएंगे सर लगता नहीं है इसका राज की मौत में कोई हाथ है ये तो खुद बिचारी सदमे और विश्वास में लग रही है बोसकता है राज की मौत पे मौड़े ही ना हो कोई हाथसा हो अरी ये कमरा खुला कैसे है ये तो बंद था एक में रुको शायद राज ने खुला हो ये तो चटता है आपे ये तो चटता है आपे मैं पेली बादे रहो साथ ये राज यहां इस इस्टोर रूम में क्या करने आया था साथ शायद बंद देख ले आया होंगे अच्छा अर उस वक तुम काना लेने गए था है जी साथ कि अच्छा ये तो ये तो ये था यहां पे जी हां था कमल कि रहा हो साथ बुला रहे कमल जब राज साथ की महत हुई थी तो यह आस पास किसी अंजान आदमी को देखा था ता तुमने कोई अजीब सी घटना होई हो नई साथ तो ये चट्टा यहां पे है तो तो तुमें कुछ काम करने में परिशानी नहीं होती मदुमक्य ने काटा नहीं तमको कभी नहीं साथ मदुमक्य तो तब काटती ना जब यहां कोई छट्टा होता पहले तुमने छट्टा यहां देखा ही नहीं साथ क्या बात करने हाँ साथ मैंने आपसे पहले कहा ना कि इससे पहले इस घर में हमने एक मदुमक्षी भी नी देखिए कमाल है पिर यह चत्ता आया कहा से और मदुमक्यों ने राज को ही क्यों काटा यह तो कोई एक्सपर्टी बता सकता है आसानून के क्या पता चला राज की मौत के बारे में मौत कैसे हुई बस इसकी मौत मदुमक्यों के वज़े से हुई है जर तो फुझे पूरा यकिन है राज की मौत मदुमक्यों के वज़े से ही हुई है हाँ बस तो डॉक्तरी ने जो रिपोर्टए बनाई है मैंने वह देख ली इस राज का अच्छी तरह से चैक अप ऑ्लिया मुझे पूरा यकील है यहाज की मौत मद नुमक्यों के डMonK के जहर की वज़े से ही हीु Sir, ठजब में मुझे मद उमक्यने काटा था मैं तो जिन्दा हूँ हाँ सालूं के साफ पंकच पे जहर का एंधर की असर के नहीं हुआ एड़ी पंकज को मदुमक्ही ने काटा था, मदुमक्ही ने नहीं काटा था तो अगर एक दो मदुमक्ही काटे तो बात सभी में आती है लेकिन सेंखडों मदुमक्ही अगर हमला कर गए तो इट सिंपस्पूर मदुमक्हीयों के डंक से सारुम के कहता है कि राज की मौत मदुमक्यों के डंक से हुई है मदुमक्यों के जहर से और राज की मंगेत अरवंदना कहती है कि राज का खून हुआ है अंडेट परसन इस चट्य को बाहर से लाकत यहां पर लगाए गए मदुमक्य के चट्य को किसी और जगे से लागए कि किसी और जगए लगाया जा सकता? इतना आसान है? की मदुमक्यय राज के हमला करेंगे किसी और पर नहीं? लगबग तो तिन दिन अगर मान भी ले कि Kooni में ये च्टा यहां पर इसलिए लगा था कि वो राज को मार सके लेकिन उसे कैसे पदा था कि यह मदु मक्हिया राज पर हमला करेंगे किसी और पर नहीं मदु मखिया बिना वजय और दंग नहीं मारते करकि डंक मारने के बाद उनकी खुटी भी मोट हो जाती है तो ऐसी क्या चीज है जो उन्हे उत्तेजित करती है अटक करने के लिए देखे जब उन्हें लगता है कि साम्मे वाले इनसान से उन्हे कुछ खतरा है अच्छे के अधार साब ऐसा हो सकते है क्या कि कि मदूमख्यों को टेंड किया सके जो वो जो पीजिए एक आदमी पे अमला करें एसी बाते करते हैं अभी सार ये मदूमख्या शाप शूटर नहीं कि कोई भी इन्हे कहा दे के फलाँ फलाँ को डंक मारकर आ जा आपने अभी भी कहा कि यह मदुमख्य किसी को काटने के बाद यह खुद भी मर जाती है तो ऐसी क्या मजबूरी है कि वो किसी को काटती है ज़र डीटल में समझाएंगे मदुमख्य जब भी किसी को डंग मारती है तो फिरुमोन नाम का एक गंद छोड़ती है जिसने कि बाकी मदुमुख्यां सटेत होकर, सब मिलकर उस पर हमला कर देती हैं। इसलिए मैंने पहले भी कहा था, मदुमुख्यां बिना वज़य किसी पर भी हमला नहीं करती है। जरूर राज ने मदुमुख्यां के छट्ये के साथ सुझ छेड़गानी की होगी। सर, खूनी को कैसे पता थक की राज इस छट्ये के साथ छेड़कानी करेगा। कहीं ये मौत वाकई हादसा तो नहीं। नहीं परवी, राज के आने के ठीक दो दिन पहले इस छट्ये को यहां पे लगाना, ये कोई सयोग तो नहीं हो सकता। सर, राज की मौत के बाद ये घर बंदना के नाम हो जाएगा। तो इन सब के पेचे बंदना तो नहीं है। बंदना इंडिया का भारी है। वाट नॉंसेंस। अब कुड इवन थिंक लाइक दार। आप इसे कैसे सोच सकते कि राज की मौत के बेरा हाथ हो सकता। और फर्स कीजिए, कि राज की मौत के बेरा हाथ था। तो मैं आप लोगों को फोन क्यू करती। फुरिस तो अल्रेडी केस क्लोज कर चुकी थी ना। देगे, हम सिर्फ पूछ रहे हैं। वैसे, राज जी के बाद इस मकान किसके नाम पे वाया है। आप लोगों, राज ने गवर्मेंट से मकान खरीदा था, तो शायद गवर्मेंट को वापस में लिया। मुझे अभी तक कोई नोटिस निन है। और फिलर में राज का किसी के साथ कोई जगडा हुआ था। आप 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 लेडी तोल्ड यू दाया। राज एक नेग दिल इंसान थे और उनका किसी से दुश्मनी होना वास इंपॉसिबल। अगर मुझे पता हो तक राज की नेग दिली उनकी जान लेलेगी तो मैं उन्हें कभी इंडिया आने ही नहीं देती। ये अनात अश्रम खोलने का खयाल राज जी के दिमाग में कैसे है। राज खुद अनात थी। इसलिए वो दूसरे अनात बच्चों की फीलिंग समझते थी। वो अनात बच्चों को घर जैसा महौल देना चाहते थी। और जैसी उन्हें पता चला कि रहमेंट ये मकाम निलाम कर रही है तो राज ने सबसे उची बोली लगा कर ये मकान खरी थी। तो कहीं इस राज के मौत का कारण ये घर तो नहीं है? वो सकता है कोई और भी इस घर को खरीदना चाहता था राज बीच में आ गया है अब इसलिए वाट? को इतना नीच कैसे हो सकता है? इस दुन्या से इंसानियत उट गई है क्या? इंसानियत है बंदना जी इंसानियत है लेकिन कुछ लोग हैं जो इंसानियत में जहर गोलने पर तो लेव गए है पता करते हैं किस इसको इज़िस्पित इस प्रॉपर्टी में देखे सर मैं आप लोगों को नहीं बता सकता हूं कि राज जी के अलावा किन-किन लोगों इस निलामी में हिस्सा लिया था सॉरी यूँ? यूँ नहीं बता सकते? देखे ये सरकारी सर इंफोर्मेशन है ऐसे किसी किसा शेयर नहीं कर सकता हूं हम भी तो CID का ही काम कर रहे हैं हां वो सब ठीक है लेकिन क्या है कि अगर सरकारी नोटिस मिल जाए तो मैं यह आपको इंफोर्मेशन जिस सकता हूं उसके विना नहीं दिखा सकता से सर नोटिस मिल गए अब कुछ है है देखे अगर काम कायदे से होता है तो अच्छा लगता है हां ठीक है यह यह लेजे यह लेजे कुल मिलाकर सर बारा लोग थे जो इस बंगलो को खरीदना चाहते थे सर सर इस बंगलो के पास एक्ट्री सरकार एक हाईवे बना रही है इसलिए सब लोग बढ़ चड़कर बोली लगा रहे हैं और हर कोई इस बंगलो को खरीदना चाहता है अच्छा यह राज जी के मौत के बाद अब यह मकान किसको मिलेगा देखे राज जी ने कागजी कारेवाई पूरी नहीं के थी इसलिए निलामी अब दुबारा से होगी और जोबी जेता होगा उसको यह बंगलो मिल जाएगा I see और यह नई निलामी कब होगी? देखे सर अभी उसकी डेट तो तया नहीं है सर लेकिन आपको एक बात और बताना चाहूँगा सर कि राज जी से जितने भी बिल्डर्स थे वो काफी बढ़के हो थे, काफी नाराज थे क्योंकि उन्होंने सबसे सादा बुली लगाई थे नहीं सर, एक्षवी उन्होंने टेडलाइन के बात बिट समिट किती सर इसी वज़े से लोग नाराज थे उनसे लेकिन अगर डेडलाइन के बाद उन्होंने बिट किया था तो सरकार ने एक्सप्ट कैसे कर लिया? सर, एक्षवी वहाँ पर वो अनाथ हर्ष्रम खोलना चाहते थे और सर, अमेरिका से जो इंडिया का वक्त का फर्क है सर, वो साड़े नौ घंड टेका है इसलिए सरकार ने वो बेट एक्सेप्ट कर ली थी देखए अब कर तो तो इसे को मिलेगा जिसकी किसमत में होगा वे जिसमत में नहीं भी होगा Tara तो उसने अपनी किसमत के देखा में बदाने के लिए कोशश तो की होगी और जरूर इस लिस्ट में से ही कोई होगा वो लली जी, अब तो ये दुबारा निलामी होगी तो जिन लोगों ने एपलाई किया है इस दूसरे निलामी के लिए क्या हम उनकी लिस्ट देख सकते हैं? नो, सॉरी, ये लिस्ट आपको मैंने इसलिए दिखा दी के ये निलामी हो चुकी है लेकिन वो जो नहीं लिस्ट आने वाली है सर वो तो आप किसी भी के मत पने देख सकते हैं अरे, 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 साड़न के तू? क्या करने क्या जा रहा है यार? क्या तुन रहा हूं मैं? जो सुना है साही सुना है बहुत क्या सुना है? रिजाइन हो रहा है तू? अहां क्यों? क्यों? बस, मेरा टाइम आ गया क्या टाइम आ गया? ये क्यों ने? ताइम है यार अभी ये टाइम नहीं यार तो फिर देखो हर इंसान को लाइप में एक डेक दिन डिटार्मेंट लेना पड़ता है ना चैब क्रिकेटरों म्यूजिशनों कोई भी हो मेरा भी टाइम आगया आगया वे डिटार्मेंट ले रहो अभे कहा जा रहा है तुम ये द आगया पैसे वापस मिल जाएंगे कल की टिकेट रहो औरी मुझे रिखन नहीं चाहिए मजा रहा है तू अजाराग वापस तू ऐसे कैसे जाएगा तू अब अपने हाप पर इतनी पड़ी गल्ती होगी के शर्म हारी अपने हाप पर इसे कॉम सी गल्थी होगी ये वह वह बस वह खून है खून यही मुझे गल्ती होगी मदमक्य के एकसपर्ट से बात होगी तेरी क्या पता है उसने यार एकसपर्ट से भी बात की मैंने अच्छी तरह स्चेक भी किया तब मुझे पता-पड़ा ये तो हाथसा नहीं है खून है मदमक्यों को तो वह आतियार के तो पर इस्तिमाल करना है यार सालों के सब वो किसे तेको मदमक्या कब आती है इंसान के पास जब उन्हें फेरोमॉन की गंद आती तब ही ना हाँ जब उन्हें इंसान उसे खत्रा लगता है तब मदमक्या इंसान के पास आती है डंक मारती है भास यार यही मुझ से गल्तियों यह मैंने सोचा ही ने कि फेरोमॉन तो बनाय भी तो जा सकता है नहीं या आ या फेरोमॉन तो आर्टिफिशली भी बनाय जा सकता है लेगोरेटरी में फैक्टरी में मतलब किसी ने ये अर्टिफिशल फिरुमॉन बनाया और वो किसी भी तरह से राज के शरीर पर लगा दिया बस वदुमक्या आगी और उस पर अटैक कर दिया किस ने इस्तमाल किया ये फिरुमॉन राज पर यसमास यह राज का सारा सामान इस सूपकेस में ठीक है और एसी भी साब बता रहे थे आप रेटायर होने माले हो यह कब है अपका लास्ट का लास्ट वरकिंघ यह आपके लास्ट वरकिंघ यह से एक दिल के पाथ हैख्या अधलय नहीं हो रहा है तो पता करते हैं कि कौन से सामान में फेरोमेन है, ठीक है? यह पकड़ेंगे आप जड़ा, रख लिजे थोड़ी देर के लिए दिखेगा ना पार? दिखेगा अमादो मक्की है, इसके लिए कह रहा ता अभी जी तो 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 यह पूरगी है, यह दया आरे दीख रहा है, से पते ने चेलिए से पते हैं समाल के सर, समाल के? बादे लिजे सर ले इसमें फेरोमेन नहीं है अरे, सर, समाल के? उरे, कुछ नहीं, जिसमें परोमेन होता है उसी पर अटेक करती है अर्वी हाथ एक राज की पॉर्फिम ने फिरॉमिन मिलाएं तरुछी मिलाएं तरुछी ने इता है अरिक तुराएक, अरिक है happening, मदुनमगु पाई सेर आप औरॉप्ज़ से ए ही शर तुर को आजाओ आज वावाईए पानीे अजैस अरि सबसे में गलुग है जाओं ड़िए भीजा डला है पीज़ यह ने काना वावद दिजल खम यह जाए सिर्oMax आप टेको साथ? आप रेप आप मदुमक्की आपको रेटार निगोने देंगी साथ आप निकालो मुझे मदुमक्की आप नहीं हलो जी, नमस्ते कैसे आप? आप? जी, मैं चंदुमल पंदुमल कंकेश बास अरवा, बात लबाना हुए आपका पताईए, क्या काम था अपको? जी, वो निलामी के लिए था मैं वो पुराना वाला बंगलो हाईवे के पास वो खरीद ला है मुझे सर ऐसे नहीं खरी सकते हैं सर उसमें निलामी होगी तभी वो जो जीतेगा वो हरी सकता तो पैसा लगाईगा नमें देखे, अब टाइम नहीं बचा है डाकेश टाकेश जैँए रेजिस्टर में करा हा? साब को दो, एंट्र कीजे सब हाँ, यहाँ पर एंट्र कर दिचा अच्छा यहाँ साइन कर दिचे बूँट गुड़, लाइगे अच्छा, वेरी गुड़, यह तो अच्छा होगे, सर वो बंगले का चाभी मजाग कर रहे चाभी यह से थोड़ने मिलते है अर भी बोली लगेगी, निलामी होगी उसके बाद जीतेगा उसको मिलेगा, भई क्या बात कर रहे हैं वेट तो मही जीतूँगा यह पक्का है भाबी और बच्चों को मेरा पेहर देना तीके सर, थैंक्य। पता नहीं कहा कहा से चले आते हैं, कमाल है क्या बाइसाब काम हुआ सर, यह देखिये चंदुमल, फंदुमल, कंकेश्वास का कमाल गुट जब पंकज बारो में से दो लोग है, जिनोंने दुबारा बोली लगाई है विस मकान को खरीदने के लिए देमन तो रोशन मतब खोनी, इनी दों में से कोई हो सकता है अरो जो कोई भी है, इस बार भी इस मकान को हत्याने के लिए किसी भी हद तक जा सकता हो दोस्तों, अब ये वक्त आ गया है कि बता दिया जाए कि निलामी का विजयता आखिर है कौन और मुझे बताते हुए बहुत खुशी हो रही है कि निलामी के जो विजयता है मिस्टर रोशन रोशन जी आपको पहुत पहुत बढ़ाई हो सबसे जादा बेट बहने लगाई थी, ये कैसे चीत के? देखे, मैसाब आपको कोई गलत वाइम हुई है, सबसे जादा बेट मिस्टर रोशन ने लगाई थी इसलिए रोशन को मकान दे दिया गया है ऐसा हो ही नहीं सकता, मैंने बहुत उची बोली लगाई थी ये पेट मुझे मिलनी चाहिए थी या पैसे ही बात करें, सर मैंने थीनों लिफाफे चेक की हैं और चेक करने के बाद मिस्टर रोशन की किमा सबसे जादा थी इसलिए मिस्टर रोशन को मकान दे दिया गया है प्लीज कमान यार अब हार गया हो तो बच्चो की तरह रोवमत बिजनस है, हूच नीच होती है बिजनस में बेहिमानी नीच लेगी ये दिखाईए आप पहले लिफाफी दिखाईए मुझे अभी देख लेए किसने किते बिट करी है दिखाईए किसने किते इंतना थमने काराईए आपी देखाईए लॉयीह मुझे भी छक्ता है आइए टिफ दीटिंग लॉनाइगर एनियम के लिफ धिलाफ यह कि टिटिंग भी इनियम के गिलाफ है पुर्फिये चार कारॉर की लेफी कॉए तो बोलेगे कि मैने सिर्फ तीन कान लगाएं। तोवी फोन निया रहा राजा निया राजा राजा राजाएं लाले जी आप तो बड़े काइदे गनून की बाते किया करते थे और फोन भी नियुटा रहे हैं। यह तो बहुत घलब बात है, आप बीरो चलिया हमारे साथ आप कहा कि सगर है, Roshanji? आप हमें मिठाई नहीं खिलाएंगे? नहीं प्रॉपर डिली है आपने? आई है, आप ही आई है आई है आई है सर, Roshanji, बिल्कुल ठीक बोल रहे हैं, सर सर, Roshanji का इससे कुछ लेना देना नहीं है जो भी फ्रॉड हुआ है, सर, मैंने किया है यह, रोशन का चुम अपने सिर पर क्यो ले रहा हो अच्छा खासा पैसा दिया है क्या, Roshan ने तुम्हें रिक बात याद रख लो यह पैसा खर्ज करने को नहीं मिलेगा क्योंकि तुरंट भाती होगी तुम्हें सर, सर, इतनी से बहमानी के लिए फासी चड़ा ज़ें गेश नहीं बहमानी के लिए नहीं खून के लिए, खून के लिए फासी होगी हाँ, किसका खून सर? राज राकिष का खून जिसने पिली निलामी में वो घर वो प्रॉपटी खरी थी सर लेकिन मैंने किसी को नहीं मा रहा है पता है इस रोशन नहीं मा रहा है तो इसकी पूल खोल दो वनना इसके पाप कमथका तुमारे से पउट जाएगा सर यह क्या गहन है सराफ? मैं भला रज को क्यों मारूँगा सर उस प्रश्टी के लिए, और इस लिए? क्या कह रहें आप शर्ट्ट्ट्अ? सर मैं मानता हूँ क्या मानता हो कि मैं ललित के थाथ मिलकर नेलामी में छोटी-मोटी हेर-फज़री कर था था पर तर एक प्रोपर्टी के लिए किसी का मड़र थोड़ी कर दूगा मैं मतलब तुम्हारे कहने का मतलब है तुमने ये खोन नहीं किया नहीं सर चल ठीक है पुर्वी जड़ा लाना था? अ ये पर्फ्यूम छड़ग दू? ये पर्फ्यूम छड़ग दू? सर पर्फ्यूम आप आपकी मर्दी सर लेकिन हमारे स्केसे पर्फ्यूम का क्या लेना है सर मुझ बाकई पता नहीं किस पर्फ्यूम का कोई स्केस से संबंद है सर जी हम सच कह रहे हैं सर राज जी की मौत से हमारा कोई संबंद नहीं सर ललिक बिलकु ठीक है रहा सर तो फिर बच्चता है वो वही एक इन कागा से थाबित होता है कि तुम राय रंजीत के पोते हो तुमारे पास तो बहुत बड़ी बज़िया थी इस मकान को वापत पाने के लिए क्यों? तुमारे रंजीत के पोता होने से ये सावित नहीं होता कि ये खुन मैंने किया है इमन जी खुनी कभी-कभी अपने चुर्म के सबूत अपने साथ लेकर चलता है जैसे तुम मैं समझाने को मैं समझाता हूँ कि ये रह सबूत कमाले सालों के सब सेफटी सूट पहनने के बावजूद भी आप दोनों को मधु मक्हिऑ ने खाटा? कभी-कभी सेफ्टी सूट पहनने के बाद भी मधु मखिणा दंक मार संती है और फिर मदुमाखी के छप्ते को इधर से उधर ले जाने में तो और भी ज्यादा अटेक हो सकता है, नहीं? छी, देखे, अपि वो दर असल... बाद हो गया, अमद! तुमारी बेगुनाई का और भी कोई सबू चाहिए? छी, नहीं. मैंने ये सब किया था. जब राज बंगले में गुसा, तब मैं वहीं था. और मौका देखकर मैं बंगले में गुस गया था. मैंने इक पर्फ्यूम की बॉटल के अंदर फेरेमॉन मिला दिया. उसके बाद राज को आवाज से डिस्ट्रेक किया, मदुमख्य के शक्ते तक लेकर गया उसके बाद का काम मदुमख्यों ने कर दिया था. मुझ है मेरा पुष्टाइनी मकान वापस चाहिए था. वारे वार. अपने पुष्टाइनी मकान के लिए तुमने एक नेक इंसान का खून कर दिया. गानुन तुम्ही कभी मात महीं करेगा. तुम्ही कम से कम आजिवन कारावास की सजा होगी. ले जो इसे वांकाची. वांके. इस खतम रिटार हो सकता है तो. रे मुझे रिटार होना ही नहीं है. कल तुम तो बोल रहा था रिटार कर दो. वो कल की बात थी. ए भगवान मतलब पीछा तो नहीं चूटने वाला है इसान में से हमना. पीछा नहीं चूटने वाला है किसी का किसी से नहीं. मुझे तुम्हारे बिना चैन नहीं और तुमें मेरे बिना चैन नहीं ये लीजे सरकार ने बंगलो अब राज से आपके नाम करने का निर्णे लिया है उमीद है कि अब आप मिस्टर राज के अना ताश्रम खोलने का सपना पूरा कर पाएंगे राज के जाने के बाद बेरी लाइफ का यही मकसद रह गया है उसका आखरी सबना पूरा करना बढ़ थाएंग यू थाएंग यू थाएंग यू सो माच राज को जेस्टिस दिलाने के लिए हमने जो कुछ भी किया वो तो हमारा फर्स था आपको और कोई मदद की जुरत हो तो हमें जरूर याद करियेगा कभी-कभी आते रहेगा उन बच्चों को भी आपसे इंस्पिरेशन मिलेगी यह भी कोई पूछने की बात है हो सकता है उन बच्चों में हमें कोई हमारा नया CID officer मिल जाए कर दो हमें जरूर याद कर दो हमें